ये खूब सूरत चहरा तो आपको याद होगा ही जी हाँ ये हैं श्रद्धा निगम विपाशा बसू के हैंसम हस्बन करन सिंग रोवर की फोस्ट एक्स वाइफ श्रद्धा निगम शादी के शुरुआत में ही करन ने दे दिया था श्रद्धा को धोका शादी के सिर्फ 10 महिन में ही हो गया था दोनों का तलाग आज भले ही टीवी दर्शकों के जहन में श्रद्धा निगम की धुंदली सी यादे ही रह गई हो लेकिन एक दौर था जब टीवी की पॉपूलर आक्ट्रिसेस में श्रद्धा निगम की भी गिंती होती थी जोश, क्रिशन, अर्जुन औ अपनी दमदार आक्टिंग की बदौलत श्रद्धा घर घर में पॉपूलर हो गई थी लेकिन फिर शोबिस से श्रद्धा का मोहक कुछ यू भंग हुआ कि वो अचानक इस इंडस्ट्री से गायब हो गए लंबे वक्त से श्रद्धा निगम आक्टिंग की दुनिया से दू हैं और क्या करती हैं करन सिंग्रोवर की पहली पूर्व पतनी श्रद्धा निगम ती रिवास के साथ गुरुद्वारे में शादी करनी थी। लेकिन अफसोस करण और शुरधा का ना प्यार जादा दिन टिका और ना ही इनकी शादी। शादी के कुछ ही महीनों बाद इनके बीच तनाव की खबरे सामने आने लगी थी। कहा जाता है कि जलक दिखलाजा 3 के दौरान करन अपनी कोरियोग्राफर निकॉल के साथ इश्क लड़ाने लगे थे। कहते हैं कि तब श्रधा ने करन को रंगे हाथों पकड़ा था। सिर्फ 10 महीने में ही श्रधा ने करन से तलाक लेकर उनके संग अपने सारे रिष्टेनाते तोड लिये थे। हाला कि अब सिर्फ करन ही नहीं बलकि श्रधा निगम भी अपनी जिंदिगी में बहुत आगे बढ़ चुकी है। करन से अलग होने के बाद श्रधा निगम ने साल 2012 में टीवी आक्टर मयंकानंत के साथ शाधी कर ली थी। आक्टिंग की दुनिया से दूर श्रधा अब बिजनेस वर्ल्ड में काम्याबी हासिल कर रही है। श्रधा अब सक्सेस्वूल एंटर्प्रेणियोर बन चुकी है। क्लोधिंग, इंटीर, डिजाइनिंग से लेकर आर्किटेक्चर तक श्रधा हर छित्र में नाम कमा रही है। वो सोचल मीडिया पर भी खूब आक्टिव रहती है। नई नई तस्वीर और वीडियोज पोस्ट कर श्रधा अपने फैंस के साथ कनेक्टेड रहती है। बात करें करन सिंग ग्रोवर के बारे में तो आक्टर ने साल 2016 में विपाशा बसू के साथ लेविश वेडिंग की थी। दोनों अक्सर अपनी लवी-दवी केमिस्ट्री से कपल्स गोल्ड देते दिखते हैं। वहीं अब ये दोनों एक क्यूट लिटिल डॉल के पेरेंट्स भी बन गए हैं। जिनका नाम इन्होंने देवी बसू सिंग ग्रोवर रखा है। विरो एपोर्ट एट्वेंटीफॉर